Hello everyone, welcome back to Saksham family. और इस वीडियो में बात करेंगे हम सक्षम प्रैक्टिस सेट जो स्पेशली पुलिस कांस्टेबल के लिए चल रहे हैं, उसका reasoning और computer का सॉल्यूशन हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। पहले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे और इस क्वेश्चन में था आपके पास कि कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। इसमें आपको थोड़ा सा एक चीज ध्यान रखनी है, दो चीजें होती हैं, एक होता है आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर और एक आपके पास होता है यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और एक होता है आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया, एक्चुअली इस क्वेश्चन को ये नहीं होना चाहिए था, क्वेश्चन को होना चाहिए था कि कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो कंपनीज जो है आपको सिस्टम पे आपको डाल के देती है। तो यहाँ पे उसके बाद जो सिस्टम सॉफ्टवेयर बनता है वो विंडोज सेवन आपके पास यहाँ पे सिस्टम सॉफ्टवेयर हो जाता है। अगर हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात करें तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो आप खुद जो है इंस्टॉल करते हैं अपने जो भी आपको जो है यूज़ करना होता है या जो भी आपके यूज़फुल सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं जिनके ऊपर आप काम करते हैं, तो उन सभी को हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर के अंदर देखिए एडोब फोटो फोटोशॉप जो होता है आप इसके ऊपर काम करते हैं तो ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। एम एस वर्ड आपके पास एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है और ये एंटीवायरस, अवास्ट एंटीवायरस जो आप खुद से डालते हैं अपने computer की सुरक्षा के लिए, उसको सिक्योरिटी देते हो, तो ये सारे आपके पास क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। इसी टाइप से सिस्टम सॉफ्टवेयर में जैसे आपने विंडो सेवन तो देखा ही होगा, विंडो एट इस टाइप से चलेंगे। एक मैक ओएस जो हमारे पास जो है एप्पल कंपनी का है, ये भी एक आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं बेसिकली वो आपके पास क्या होते हैं, वो आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं और जिन्हें आप खुद इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम में, उसे हम कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से स्टोरेज की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है। हालाँकि अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं वो काफ़ी बेसिक लेवल के क्वेश्चन दिए जाते हैं, एटलीस्ट आप इन क्वेश्चंस को गलती इनमें नहीं ना करें। तो जैसे ही क्वेश्चन है कि देखिए स्टोरेज की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी होती है, तो यहाँ पे स्टोरेज की जो सबसे बड़ी होती है उसे बोला जाता है टेराबाइट। इससे अगर हम छोटी यूनिट की बात करेंगे तो यहाँ पे हो जाता है आपके पास किलोबाइट। तो यहाँ पे सबसे बड़ी पूछी थी तो यहाँ पे हो जाएगा टेराबाइट। तो वन जीरो टू फोर, जब आपके पास इतने जीबी हो जाते हैं तो आप बोलते हैं कि मेरे पास भाई वन टीबी हो गया, यानी वन टेराबाइट हो चुका है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी थी। और इसी टाइप से कभी आपके पास पूछ लिया जाता है कि सबसे छोटी कौन हो गई भैया, तो सबसे छोटी वैसे बोला जाता है निबल। ठीक, ये जो निबल होता है वो आपके पास कितने का होता है, फोर बिट का। सेकेंडरी आपके पास कभी पूछ लिया जाए कि भाई वन बाइट कितने के इक्वल होता है, तो ये आपके पास हो जाएगा एट बिट का।
ठीक, तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे पेटा हो जाता है, जेप्टा हो जाता है, लेकिन आप लोगों के एग्जाम तक केवल टेराबाइट तक ही आप के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में है किस कुंजी का प्रयोग करके आप जो है रिफ्रेश कर सकते हैं, तो इस चीज़ को आपको थोड़ा ध्यान रखना है। यहाँ पे जो F5 होता है, F5 का यूज़ करके आप जो है यहाँ पे जो भी आपका विंडो होती है आप उसे रिफ्रेश कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर आपके पास F2 आ जाएगा तो इससे आप जो है फाइल का जो आपके पास नेम होता है उस चीज़ को आप रिनेम कर सकते हैं। फंक्शन की अक्सर पूछा जाता है कि भैया फंक्शन की हमारे पास कितनी होती है, तो हमारे पास जो होती है बारह हमारे पास फंक्शन की होती है। इनका काम क्या होता है, हमारा जो भी computer के हम अंदर जो काम करते हैं उस काम को थोड़ा सा शॉर्टकट तरीके से करना, उसी को, उसी के लिए हम जो है जो फंक्शन की है उसे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपके पास, जो कोबल होता है उसका पूर्ण नाम क्या है? तो कोबल बेसिकली क्या है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसमें आपको जो है computer को कुछ चीज़ें समझाते हैं और इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना, बाकी इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। इसी टाइप से आपके पास पाइथन हो जाता है। कभी पूछा जाता है एग्जाम में कि भैया computer की कौन सी लैंग्वेजेस होती हैं, यहाँ पे आपके पास सी आ जाता है, सी प्लस प्लस आ जाता है, इसी टाइप से आपके पास यहाँ पे जावा आ जाता है। तो ये यहाँ पे और एक जो हम बातें कर रहे हैं कोबल के बारे में, ये भी आपकी क्या है, एक computer लैंग्वेज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 62 है। यहाँ पे था लॉजिक गेट क्या होता है, और जो लॉजिक गेट होता है वो एक प्रकार का सर्किट होता है। ठीक, अब लॉजिक गेट आपने अगर इलेवेंथ ट्वेल्थ पास की है तो वहाँ पे आपने पढ़ा होगा और गेट के बारे में, नॉर गेट के बारे में, नॉट गेट के बारे में। तो बेसिकली वो डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं आपके पास एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी होती है, उस इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी के थ्रू आप क्या करते हैं अपने सिस्टम को रन करवाते हैं, या जो भी बेसिकली आपको काम करवाना होता है उस सर्किटरी के बेस पे आप उस वर्क को या उस काम को परफॉर्म करवाते हो। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, लॉजिक गेट क्या होते हैं वो एक प्रकार के आपके सर्किटरी होती है। सॉफ्टवेयर आप कभी ना मारते, चिप लगाने का स्पेस, देखिए ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आप जो है अपने थोड़ा सा कॉमन सेंस का यूज करके भी आप ऐसे क्वेश्चंस को आसानी से हल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे था निम्न में से किस रूप में वेब पेज को सेव किया जाता है। तो यहाँ पे हमें हमारे पास जो ऑप्शन बनता है वो होता है एच टी एम एल, जिसे हम नाम देते हैं hyper text markup language. Hyper text markup language एक हमारी एक लैंग्वेज ही होती है जिससे हम क्या करते हैं, जिससे हमारे जो वेब पेजेस होते हैं इन वेब पेजेस को हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं, हम इन वेब पेजों को हम बनाते हैं। किस लैंग्वेज से बनाते हैं, इस एच टी एम एल लैंग्वेज से बनाते हैं। सेकेंडरी, यहाँ पे आपके पास जैसे यू आर एल है तो यू आर एल की फुल फॉर्म जो हो जाती है आपके पास यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये आपका क्या होता है, किसी भी वेब पेज का, किसी भी वेब पेज का आपका एक एड्रेस होता है। इस एड्रेस के थ्रू हम क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर वेब पेज पे हम पहुँच सकते हैं उस यूआरएल की मदद मदद से, क्योंकि वो आपका पास क्या है, एक एड्रेस ही होता है। इसी टाइप से आपके पास क्या है, ये एचटीटीपी, ये हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये हमारे पास क्या होता है, जब हम इंटरनेट एक्सेस कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं जो हमें इंटरनेट को एक्सेस करते समय इसके थ्रू क्या करते हैं हम, यूज़ करते हैं इन प्रोटोकॉल्स का, सो दैट कि हम क्या कर पाएँ, इंटरनेट को एक्सेस कर पाएँ। तो इसी को हम कहते हैं एच टी टी पी। और साथ ही साथ में कभी आपको ये भी दिखेगा एच टी टी पी एस, यानी जब आपके पास यहाँ पे एस लग जाता है तो इसका मतलब हो जाता है कि जिस वेबसाइट के ऊपर काम कर रहे हैं या जिस भी वेबसाइट को आप चेक कर रहे हैं वो सिक्योर है। सिक्योर का मतलब ये है कि कभी आप क्या करते हो, अपने डेटा वगैरह को फीड करते हो computer में या ऑनलाइन, जैसे फॉर्म फिल करते हैं तो उस समय आप क्या करते हो, अपने डेटा को फिल करते हैं। तो वहाँ पे जब डेटा आप फिल करते हो तो आप उसमें नाम डालते हो, नंबर डालते हो, इसी टाइप से आप कभी पेमेंट वगैरह करते हैं। तो एच टी टी पी एस का मतलब हो जाता है कि वो जो पर्टिकुलर वेबसाइट है वो अब आपकी सिक्योर है। तो यहाँ पे एच टी टी पी क्या होता है, एक कुछ सेट ऑफ प्रोटोकॉल्स होते हैं जिसकी थ्रू आप क्या करते हैं, इंटरनेट को एक्सेस करते हैं। और हम कह सकते हैं कि इसके थ्रू आप डेटा को यूजर से ट्रांसमिट करते हैं या सर्वर से आप तक चीज़ें पहुँच पाती हैं। ये सारा एच टी टी पी के थ्रू ही होता है। 74 की तरफ चलेंगे और यहाँ पे पूछा गया था डॉट मैट्रिक्स इनमें से किस तरह का आपका उपकरण है। तो जो डॉट मैट्रिक्स होता है बेसिकली ये आपके पास एक प्रिंटर ही होता है। डॉट मैट्रिक्स क्या है, एक प्रिंटर है। बेसिकली डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से मतलब ये है कि आपने नॉर्मली बहुत सारे प्रिंटर्स देखे होंगे, प्रिंटर्स भी बहुत सारे टाइप के होते हैं, लेकिन पर्टिकुलर जो डॉट प्रिंटर्स होते हैं इसमें आपका जो नंबरिंग होती है या फिर जो आपका प्रिंट आउट होता है वो डॉट के फॉर्मेट में आता है। अगर आपने देखा होगा, जैसे सिंपली अगर हम रेलवेज वगैरह की बात करें और अगर आपने रिजर्वेशन किया होगा और कभी रिजर्वेशन के बाद आपने कभी लिस्ट पर अपना नाम देखा होगा तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि जो आपके पास नेम होता है वो डॉट के फॉर्म में होता है और उसी को हम क्या बोलते हैं, डॉट प्रिंटर भी हम बेसिकली उसे नाम देते हैं। बाकी आपको मेमोरी के बारे में पता होगा, मेमोरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो मेमोरीज होती है हमारे पास, इस मेमोरी में आपको ध्यान रखना है, हमारे पास प्राइमरी मेमोरीज होती हैं, हमारे पास सेकेंडरी मेमोरीज होती हैं, यानी प्राथमिक और द्वितीयक। द्वितीयक मेमोरी में वो हमारे पास आती है जिन्हें हम एक्सटर्नल यूज़ करते हैं। एक्सटर्नल बोले तो जहाँ पे हमारे पास जो आ जाता है वो आ जाता है एच डी डी यानी हार्ड डिस्क ड्राइव, यहाँ पे हम पेन ड्राइव, इसमें हम फ्लॉपी डिस्क, ये सारी हमारी क्या है, सेकेंडरी हो जाती है। इसी टाइप से प्राइमरी में हमारे पास रैम और रोम हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। ये काफ़ी चीज़ें मैं बहुत पहले बता चुका हूँ, आप लोगों को इसे बिल्कुल नहीं छोड़ना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से इंपॉर्टेंट ये टॉपिक रहता है क्योंकि यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी हमने बात की थी सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में। सिस्टम सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो आपके कंपनीज के थ्रू ऑलरेडी आपके सिस्टम में डाले जाते हैं। यहाँ पे हमने बात की थी विंडोज़ वगैरह की, वो आपके पास एक सिस्टम सॉफ्टवेयर ही है। 85 की तरफ चलेंगे और निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है। अक्सर काफ़ी कंफ्यूजन होता है दो चीज़ों में। ये दो चीज़ें होती हैं, एक होता है वेब ब्राउज़र और एक होता है एक सर्च इंजन। अब सर्च इंजन और वेब ब्राउज़र में डिफरेंस क्या होता है? एक वेब ब्राउज़र जो होता है जिसके थ्रू आप क्या चला सकते हैं, इंटरनेट को एक्सेस कर पाते हैं, यानी जिसके थ्रू आप, जिसकी मदद से आप इंटरनेट चला पाते हैं, तो उसे कहा जाता है वेब ब्राउज़र। यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे वेब ब्राउज़र होते हैं जिसमें हम बात करते हैं जो सबसे पॉपुलर है वो है आपके पास गूगल क्रोम, जिसे आप सभी लोग यूज़ करते होंगे।
इसी टाइप से हम बात करते हैं यहाँ पे मोजिला फायरबॉक्स की। यहाँ पे आपके पास और भी आ, कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे हम ओपेरा के बारे में बात करते हैं। और और भी हमारे पास आ, जैसे एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि हमारे पास जो पहला वेब ब्राउज़र था, फर्स्ट वेब ब्राउज़र कौन था, तो वो था हमारे पास डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये वर्ल्ड वाइड वेब ये एक वेब ब्राउज़र है, एक वर्ल्ड वाइड वेब एक सर्वर है। तो उन दोनों को आपको डिफरेंशिएट करना है, वो अलग है और ये अलग चीज़ है। तो पहला हमारे पास जो वेब ब्राउज़र था वो कौन था, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। कब का बना हुआ है ये, 1990 का बना हुआ है। तो ये कुछ इंफॉर्मेशंस हैं जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी। बाकी वेब ब्राउज़र में आपके पास इंटरनेट एक्सप्लोरर भी यहाँ पे आ जाता है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जिनके थ्रू आप क्या कर पाते हैं, इंटरनेट चला पाते हैं, बिना इनके आप इंटरनेट नहीं चला पाएंगे। इसके बाद करते हैं हम सर्च इंजन की बात। सर्च इंजन का काम क्या होता है, किसी भी चीज़ को सर्च करने का बेसिकली ये काम करता है। यानी पहले आप वेब ब्राउज़र खोलेंगे, इस वेब ब्राउज़र के अंदर आप सर्च इंजन में आप किसी पर्टिकुलर चीज़ को सर्च कर सकते हैं। इन सर्च इंजन में हम जैसे नाम देंगे बिंग का, देखिए यहाँ पे इन्होंने बोला था कौन सा सर्च इंजन नहीं है, बिंग आपका एक सर्च इंजन है, याहू आपका एक सर्च इंजन है, ऑस्क ऑस्क में भी ये कुछ है सर्च इंजन में भी ये कुछ ऐसे नाम डाल दिया हो। लेकिन यहाँ पे अगर हम सफारी की बात करेंगे तो ये जो सफारी है ये आपके पास क्या है, ये भी आपके पास एक वेब ब्राउज़र ही है। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको पूछ लिया जाएगा कि भाई बताइए इनमें से कौन सा एक वेब ब्राउज़र नहीं है। हो सकता है वहाँ पे आपके पास कुछ और ऑप्शंस हो, तो आपको ध्यान रखना है सफारी भी आपके पास एक वेब ब्राउज़र है। और कुछ यहाँ पे मैंने जो नाम लिखे हुए इन्हें भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, 89 की तरफ चलेंगे। बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं? सबसे पहली बात, जो बाइनरी डिजिट्स होती हैं, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया बाइनरी डिजिट कितनी होती हैं या बाइनरी डिजिट कैसी होती हैं, तो बाइनरी का मतलब होता है जीरो और वन। ये आपके पास क्या होते हैं, ये बाइनरी डिजिट्स होती हैं। अब कितनी डिजिट्स बेसिकली ये हैं, ये हैं दो डिजिट। क्वेश्चन पूछा गया था कि बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं, तो इसमें आपके पास दो अंक हो जाएंगे। देखो ध्यान देना, ये जीरो दो यहाँ पे कॉमा वगैरह कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो इसको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, कहीं पता चला आपको लगा जीरो वन या वन जीरो, तो अक्सर बच्चे इसको भी आंसर कर सकते हैं, बहुत लोगों ने इसे आंसर किया होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया था कितने अंक हैं, तो यहाँ पे हमारे पास केवल टू डिजिट्स हैं, तो यहाँ पे इसका जो आंसर बनेगा कि भैया यहाँ पे कितने हैं, ये दो इसमें अंक होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 93, कोई पेज प्रिंट करने के कौन सा मेनू सेलेक्ट किया जाता है। अब देखिए ये छोटी सी चीज़ है, अगर आप रेगुलर computer यूज़ करते हैं तो ये आपको पता होना चाहिए कि हम कभी भी जब हम प्रिंट की बात हम करते हैं तो उसमें आप सिंपली क्या यूज़ करते हो, फाइल को यूज़ करते हो। फाइल में जाने के बाद आपको जो है ये जो प्रिंट का ऑप्शन होता है ये आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ में टूल्स में आपके पास डिफरेंट टाइप के टूल्स होते हैं जो आप क्या कर सकते हैं, जो आपके पास कोई भी फाइल है आप उसमें चेंज, चीज़ें जो है चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। इसी टाइप से एडिट के लिए तो आप सिंपल है, जो आपके पास जो विंडो होती है जहाँ पे आप क्या करते हो किसी चीज़ को लिखते हैं उसी को हम एडिट कह सकते हैं, या एडिट में सॉरी उसके नहीं कहेंगे, एडिट जो मेनू होता है उसमें आप क्या कर सकते हैं डिफरेंट टाइप की चेंजेस बेसिकली आप क्या कर सकते हैं, अपने फोल्डर में कर सकते हैं या फिर अपना जो भी आपने पर्टिकुलर चीज़ लिखी हुई है उसमें कर सकते हैं। बाकी स्पेशल तो आपका कुछ होता नहीं है। 91 अब यहाँ पे कुछ reasoning के कुछ क्वेश्चंस हैं, हालांकि ये ज़्यादा टफ नहीं है, लेकिन जिनको नहीं आते वो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। कभी भी आपके पास इस टाइप से कोई आकृति आए, जैसे हम अगर पहले बात करें तो यहाँ पे सिंपली करना क्या है आपको, देखिए पहले हम इसको काउंट करेंगे। यहाँ पे पर ध्यान दो तो ये यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये फोर तो आप सभी को यहाँ पे मिले होंगे कि यहाँ पे इसमें आपके पास चार ट्रायंगल हैं। सेकेंडरी आप यहाँ पे क्या ध्यान देंगे, यार चार तो सिंगल सिंगल है, हमेशा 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 एक ही चीज मैं आपसे कहता हूं कि कभी भी आपको ट्रायंगल काउंट करने हैं या कोई भी फिगर काउंट करना है तो पहले सिंगल सिंगल काउंट कीजिए, उसके बाद डबल डबल काउंट कीजिए। अब यहाँ पे जैसे आपने सिंगल तो काउंट कर लिया, यार ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, चार तो सभी को मिलेंगे। उसके बाद आप ज्वाइन कीजिए। अब मैं इसको यहाँ पे थोड़ा इरेज करूंगा, ध्यान रखना आपको, हमने चार तो हमें मिल चुके हैं। उसके बाद देखिए दो दो को मर्ज कीजिए, जैसे इसको और इसको मैंने मर्ज किया तो आप ध्यान देंगे कि यार मेरे पास ये वाला जो है एक ट्रायंगल बन रहा है, एक ये बना, तो अब मतलब हमारे पास कितने हो गए, अब हमारे पास यहाँ पे पांच बन चुके हैं। फिर उसके बाद हम ध्यान देंगे इसको और इसको, जब हम इसे और इसे का, लेंगे तो यहाँ पे इनको दोनों को ज्वाइन करवाने के बाद एक ट्रायंगल हमें ये भी मिल रहा है। इसी टाइप से हम देखिए, इसी टाइप से अब हम क्या करेंगे, पहले मैंने इसे इसे लिया, फिर मैंने इसे और इसे लिया, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसे और इसे ले रहा हूँ, यानी ये वाला यहाँ पे ये वाला। तो यहाँ पे आप क्या ध्यान देंगे कि एक और ट्रायंगल मुझे यहाँ पे मिला, और फाइनली आप क्या करेंगे, ये वाला और ये वाला, ये हमने नहीं लिया था, ये वाला, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे बेसिकली इस बॉक्स के अंदर जो ट्रायंगल बनेंगे वो हमारे बनेंगे एट, ठीक है। और कभी भी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है, ध्यान क्या रखना है, ये बॉक्स काउंट करने वन टू थ्री फोर और इसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना है टू से, यानी फोर मल्टीप्लाई टू कितना हो जाता है एट। बहुत सिंपल है। और जब आपको पता है यार एट इसमें होंगे, एट इसमें होंगे, एट इसमें होंगे, सिंपल, तो आपके पास यहाँ पे कितने हो गए ट्वेंटी फोर। अब आप काउंट कर सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर ट्रायंगल हो गए। अब आपके पास सिंपली एक ये हो जाता है नीचे वाला और एक ये हो जाता है, एक और दो, यानी देखिए ट्वेंटी फोर आपके पास पहले से हैं, दो ट्रायंगल आपके पास ये हैं और एक आउटर वाला ट्रायंगल भी यहाँ पे काउंट किया जाता है ऐसे वाला। तो मतलब ये नीचे से आपके पास टोटल नंबर ऑफ जो ट्रायंगल है वो हो गए थ्री। तो यानी आपके पास यहाँ पे twenty four plus three twenty seven, twenty seven आ गए। अच्छा, मैंने यहाँ पे 27 कंप्लीट काउंट किए, पर अभी भी हमारे पास जो है यहाँ पे एक चीज़ हम जो है करना भूल गए हैं, वो क्या है, कभी भी आपको क्या करना है, देखिए 27 तो आपको समझ में आ गया होगा ना 27 कैसे काउंट किए। कभी भी आपके पास ऐसे जब दो फिगर अटैच होते हैं उससे भी आपके पास एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन होता है, ये वाला और ये वाला, जो ये दो फिगर है इससे भी आपके पास क्या बनेगा, ट्रायंगल बनेगा। ये कौन से ट्रायंगल बन रहे हैं इन दोनों के मिलने से, देखिए एक आपके पास ये वाला ट्रायंगल बनेगा और आपके पास एक ये वाला ट्रायंगल बनेगा, यानी 27 हम ऑलरेडी काउंट कर चुके हैं, 27 में दो और बढ़ा दीजिए 29 हो जाएगा।
ये दो फिगर काउंट करने से दो मिले, यानी अब मुझे ये वाला फिगर और ये वाला फिगर, इन दो को काउंट करने से भी अपने पास कोई ना कोई ट्रायंगल बनेगा। और आप देख सकते हैं कि यार ये वाला ट्रायंगल यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये वाला ट्रायंगल और एक ये वाला ट्रायंगल, एक ये वाला ट्रायंगल भी तो है। तो ऑलरेडी हम 29 काउंट कर चुके हैं और दो ट्रायंगल आप इसमें ये वाले भी ऐड कर लेना और आपके पास जो आंसर बनेगा यहाँ पे 31, वहाँ पे इसका आंसर बन जाएगा कि भैया इस वाले फिगर में आपके पास 31 ट्रायंगल होंगे। 92 क्वेश्चन की बात करेंगे और देखिए ये इस क्वेश्चन में है क्या, इस क्वेश्चन में आपको क्या ध्यान रखना है, इसमें यहाँ पे ध्यान दीजिए ना यार, ये इस टाइप से यहाँ पे है, ये इस टाइप से यहाँ पे है, ये इस तरफ है, यानी सेम साइड है। इसका मतलब यहाँ पे जो ऊपर होगा वो भी सेम साइड में होगा, कुछ इस टाइप से। और अब आप ध्यान दे सकते हैं यार यहाँ पे ये वाला भी नहीं है, इधर भी नहीं है, ये भी नहीं है, एक यही तो बच रहा है आपके पास बी ऑप्शन। तो यहाँ पे जो इसका आंसर बनना चाहिए वो बी ऑप्शन बनना चाहिए। और देखो अगर आप इसको यहाँ पे लगाओगे तो ये जो फिगर है वो डायरेक्टली इसके ऊपर क्या हो जाएगी, ओवरलैप हो जाएगी और एक कंप्लीट फिगर आपको यहाँ पे मिलेगी। तो यहाँ पे भी ये क्वेश्चन भी कोई ज़्यादा टफ नहीं था, ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए। अब 93 क्वेश्चन की बात करेंगे और ये थोड़ा थोड़ा जो कुछ क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है और कभी भी आपको इस टाइप के कुछ नंबर दिखते हैं तो आपको उसके लिए क्या करना है, आप ध्यान दोगे ना कि यार मेरा कुछ स्क्वायर बन रहा है। देखो 27 भी कुछ बन रहा है, अगर स्क्वायर नहीं है ये तो आपके पास ये आ, कहीं ना कहीं क्यूब बन रहा है। इसी टाइप से 9 अगर आप ध्यान दोगे तो 9 भी अगर आपके पास स्क्वायर बन रहा है और इसी टाइप से अगर आप 4 देखोगे तो ये भी आपके पास स्क्वायर बन रहा है, 8 आपके पास क्यूब बन रहा है। तो कभी भी जब आपको ऐसे नंबर दिखते हैं ना तो सबसे पहले दिमाग में आपका ये आना चाहिए कि यार ये मुझे कुछ कुछ स्क्वायर टाइप के दिख रहे हैं, तो कोशिश ये करना है आपको कि आपको बनाने ये स्क्वायर से रिलेटेड कुछ चीज़ें बनाने की कोशिश करनी है। जैसे अगर हम बात करेंगे यार मैंने देखा कि यार मैं 4 को 2 का स्क्वायर मैं लिख सकता हूँ इस टाइप से, फिर मैंने देखा यार मैं 8 को 2 का क्यूब लिख सकता हूँ, फिर मैंने देखा यार मैं 9 को भी 3 का स्क्वायर लिख सकता हूँ और 27 को मैं 3 का क्यूब लिख सकता हूँ। इसका मतलब कुछ कुछ हमें समझ में ये आ रहा है कि यार ये कुछ ये सीरीज बन रही है, 2 स्क्वायर, 2 क्यूब, 3 स्क्वायर, 3 क्यूब। क्या इससे पहले भी मैं ये कुछ कर पा रहा था? जी हाँ कर पा रहा हूँ। देखो अगर मैं इस एक को लिखूं तो क्या मैं इसको 1 का स्क्वायर नहीं लिख सकता? तो 1 का स्क्वायर 1 ही आएगा। और इस 1 को भी क्या मैं ये नहीं लिख सकता 1 का क्यूब? तो इस 1 का क्यूब भी 1 ही आएगा। इसका मतलब यहाँ पे ये सीरीज बन रही है, पहले स्क्वायर फिर क्यूब। तो यहाँ पे जो 3 के क्यूब के बाद आएगा यहाँ पे बनेगा 4 का स्क्वायर और फिर यहाँ पे आगे जो सीरीज बनेगी वो बनेगी 4 का क्यूब। यानी यहाँ पे जो नंबर आएगा वो 4 का स्क्वायर आएगा और 16 इज यहाँ पे राइट आंसर। तो देखिए ये अगर ये आपको चीज़ नहीं आती ना, क्योंकि देखिए ये ऐसे नहीं आ जाता है, ये आती हैं चीज़ें प्रैक्टिस से। जब आप रेगुलर कुछ ना कुछ क्वेश्चंस लगाते रहेंगे तब आपके दिमाग में चीज़ें आ जाएंगी यार कि यहाँ पे मुझे डिफरेंस करना चाहिए या यहाँ पे मुझे क्यूब करना चाहिए या फिर यहाँ पे कौन सा लॉजिक लग रहा है। अब ये चीज़ें ऐसे नहीं आएंगी कि आपने क्वेश्चन किया और नेक्स्ट क्वेश्चन मिले और आप सोचो कि मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व कर दूँ। उसके लिए आपको डेली कॉपी उठानी कॉफ़ी अपनी कॉपी उठानी पड़ेगी और उस कॉपी उठाने के बाद आपको वहाँ पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, तब जाके ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ऐसे सॉल्व नहीं होते हैं। अब 94 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखो अगर आप लोगों की प्रैक्टिस बहुत अच्छी है तो आपने देखा यार L I G H T, इस लाइट को हमने लिखा J G E F R.
हमें क्या देखना है कि यार मैं इस शॉर्ट को क्या लिख सकता हूँ। अब आपको ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना है, इन क्वेश्चन में सिमिलैरिटी देखिए, या लाइट से मैं कैसे जे जी ई एफ आर बना सकता हूँ, आपको कुछ ये सोचना है। इसमें भी सबसे पहले आपको क्या देखना है यार कि मैं इस एल से क्या जे कुछ बना पा रहा हूँ, क्या या मैं एल से कुछ आर बना पा रहा हूँ, या मैं आई से जी कुछ बना पा रहा हूँ। आपको कुछ इस टाइप से इसे सोचना पड़ेगा। अगर आप इसमें ध्यान देंगे तो अगर आप देखोगे यार यहाँ पे ये आर है, इसके लास्ट में टी है, और इन दोनों के बीच में आर और टी के बीच में एस आता है, यानी आर के बाद एस आएगा और उसके बाद आपके पास टी आएगा। फिर आप देखोगे यार यहाँ पे एच है और यहाँ पे एफ है, तो यानी यहाँ पे मेरे पास क्या बन रहा है, इस एफ के बाद बीच में जी आता है और उसके बाद मेरा यहाँ पे एच आता है। फिर देखोगे आप ई से जी की तरफ अगर आप जाओगे, ई के बाद मेरा एफ आता है और उसके बाद मेरा जी आता है, लेकिन कहीं ना कहीं आपके समझ में आएगा यार मेरा एक अल्फ़ाबेट है और उस अल्फ़ाबेट के बाद मुझे एक और अल्फ़ाबेट वहाँ पे लीव करना पड़ रहा है, छोड़ना पड़ रहा है, उसके बाद मेरे पास एक दूसरा अल्फ़ाबेट आ रहा है और इस टाइप से आपके पास यहाँ पे इससे जे जी ई एफ आर से लाइट बन जाता है। अब इसी टाइप से आप क्या देखोगे यार मुझे शॉर्ट चाहिए ना, शॉर्ट चाहिए मुझे, इसका मतलब मुझे टी है, यहां ध्यान दो टी है, इसका मतलब यहां पे क्या होना चाहिए, एक ऐसा नंबर या एक ऐसा अल्फाबेट जो क्या करे, एक अल्फाबेट छोड़ने के बाद आपका क्या बने, टी बने। जैसे अब देखो यहां पे वी अगर आप लोगे तो वी के बाद डब्ल्यू और डब्ल्यू के बाद आता है एक्स, तो बेसिकली एक्स तो ये है नहीं। ओ के बाद भी क्या आता है आपके पास, ओ के बाद भी होगा नहीं, लेकिन आप ध्यान देंगे यार आर के बाद आता है एस और एस के बाद आपके पास आता है टी, यानी ये वाला कहीं ना कहीं हो सकता है। ठीक है, देखो ये वाला क्या हो सकता है, यहाँ पे आर हो सकता है क्योंकि आर के बाद आपके पास यहाँ पे एक अल्फाबेट छूटेगा यानी एस आएगा और देन आपके पास टी आता है। लेकिन फिर से मुद्दा ये आता है कि आर तो इसके पास भी है। अब देखो अब करना क्या है, करना यह है कि इसको चेक नहीं करना है, एफ पी वाले को भी चेक मत करो, इसको भी चेक मत करो, जो डिफरेंस आपको नजर आ रहा है, अलग से जो नजर आ रहा है आप उसको चेक करो, एफ और इसको चेक करो। एफ और इसको चेक करने का मतलब आपको यहाँ पे तीसरा वाला चेक करना है। ठीक है, तो आप क्या देखेंगे, देखोगे यहाँ पे कि यार मुझे यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, एफ लिखूंगा मैं यहाँ पे या ओ लिखूंगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा एम। ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पे एम लिखूंगा तब जाके मैं यहाँ पे एक एन छोड़ सकता हूं और तब मेरे पास यहाँ पे क्या बनेगा, ओ बनेगा। ठीक है, तो इस टाइप से जो है आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना था और बाकी अब आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे डी जो है इसका यहाँ पे आंसर हो जाता है। बस एक एक अल्फाबेट इनके बीच में क्या है, एक एक अल्फाबेट का यहाँ पे गैप है, दैट्स इट. चलिए 95 की क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और 95 क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे टूर को कुछ ये लिखा गया है, क्लियर को कुछ ये लिखा गया है, स्पेयर को कुछ ये लिखा गया है, तो आपको बताना है इसको क्या लिखा गया है। अब यहां पे भी क्या लिखा हुआ है कि पांचवें अक्षर को किस टाइप से निरूपित करना है।
अब एक चीज आप ध्यान देंगे कि कभी भी आप क्या करोगे, इस टूर से, ये tour T O you are जो लिखा हुआ है, इससे वन टू थ्री फोर बनाने की कोशिश आप करेंगे। सबसे ज्यादा इसमें क्या लॉजिक लगता है, या जो टी का नंबर होता है या ओ का नंबर होता है, यू का नंबर होता है, आर का नंबर होता है, डायरेक्टली उससे वन टू थ्री फोर बन सकता है। यानी जैसे आप अल्फ़ाबेट जैसे ए वन पे आता है, बी आपके पास टू पे आता है, सी आपके पास थ्री पे आता है, तो यहाँ पे इसी टाइप से जो टी ओ यू आर है उनका जो पर्टिकुलर नंबर होता है कभी कभार डायरेक्टली इस पे ये पहुँच जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉब्लम क्या नजर आ रहा है, देखो जैसे सी हो गया, सी तीन पे आता है लेकिन यहाँ तो पाँच दिया हुआ है। फिर यहाँ पे इसी टाइप से ई पाँच पे आता है तो यहाँ पे सात दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप के जब आप लॉजिक लगाते हैं तो ये कुछ मिलता नहीं है। लेकिन अगर आप ध्यान देंगे कि जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है और सबसे आसान जो होता है, आप इसमें देखोगे जब एक जैसे अल्फ़ाबेट आपको नज़र आते हैं, देखो यहाँ पे आपके पास टी ओ यू आर है, क्या यहाँ पे सेम कोई अल्फ़ाबेट है? आप देखोगे हाँ अल्फ़ाबेट है। आप देखोगे यहाँ पे आर है, यहाँ पे भी आर है, और यहाँ पे जो ये आर है इसको चार लिखा है, क्या इस आर को यहाँ पे चार लिखा है? आप देखोगे हाँ यार इस आर को यहाँ पे चार लिखा हुआ है। इसी टाइप से आप जो है यहाँ पे कुछ और चीज़ें भी देख सकते हो। यहाँ पे ये वाला आर जो है यहाँ पे भी इसको चार लिखा हुआ है। इसका मतलब आपके पास जो यहाँ पे अल्फ़ाबेट हैं उनको वो नंबर ऑलरेडी दिया गया है। यहाँ पे आपके पास जो ये एक वर्ड है, यहाँ पे ये दिखा फिफ्थ लेटर की बात कर रहा है, तो फिफ्थ लेटर अल्फ़ाबेट कौन सा हो गया, one two three four five, यानी पी। और पी को आपको क्या लिखना था यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे क्या पी कहीं है, आप देखोगे पी यहाँ है, और इस पी को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जीरो लिखा हुआ है, यानी यहाँ पे क्या आना चाहिए, जीरो यहाँ पे इसका आंसर होना चाहिए था, तो जीरो इस टाइप से यहाँ पे इसका आंसर आ जाता है, ठीक है। 96 क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विराट हरेंद्र से लंबा है, और ऐसे क्वेश्चन में डायरेक्टली इनको जैसे जैसे ये लिखे गए हैं, यानी क्वेश्चन पूछा गया वैसे वैसे नहीं लिखते जाओ। विराट हरेंद्र से लंबा है, तो विराट हरेंद्र से लंबा है, इसका मतलब मैंने यहाँ पे विराट लिख दिया, और विराट जो है हरेंद्र से लंबा है, इसका मतलब मैं हरेंद्र नीचे लिख रहा हूँ। करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, आपको जिस तरीके से आता है आप उस तरीके से कर सकते हैं। तो विराट जो है हरेंद्र से लंबा हो गया। हरेंद्र अरविंद से लंबा है, तो जो हरेंद्र है वो अरविंद से लंबा है, इसका मतलब अरविंद भाई हरेंद्र के नीचे आएगा, तो इसको आप ऐसे लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर आप ध्यान देंगे आलोक अशोक से लंबा है, लेकिन आलोक और अशोक अभी तक मेरे यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं, जो यहाँ पे नाम है ऑलरेडी इस नाम में नहीं आया है। इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ रहा हूँ, मैं आगे बढ़ूंगा। अशोक विराट से लंबा है, यानी मेरे पास विराट तो था ऑलरेडी, और जो अशोक है बोला वो विराट से लंबा है, तो यहाँ पे मतलब विराट के ऊपर आएगा अशोक। अब आप एक काम और कर सकते हैं, अब आप जाइए जो आपने छोड़ा है, जो लाइन छोड़ी थी, आलोक अशोक से लंबा है, यानी आलोक भी अशोक के यहाँ पे ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो ये भाई सबसे बड़ा आदमी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था कि सबसे छोटा इनमें से कौन सा है, तो भाई सबसे छोटा इनमें से कौन सा हो गया, देखो सबसे छोटा कौन है यहाँ पे, जो सबसे नीचे बेचारा है, तो ये भाई अरविंद जो है सबसे छोटा हो गया, तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी है वो इसका राइट आंसर हो जाता है।
97 क्वेश्चन, बच्चों की पंक्ति में नीता का क्रम बाएँ से पंद्रहवां है। अब एक पंक्ति बना लेते हैं और नीता का क्रम वहाँ पे पंद्रहवां रख लेते हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे कि आपके पास ये कुछ ऐसी पंक्ति है और ये बाएँ से बोल रहा है, इसका मतलब इस इस साइड से जो नीता है, यहाँ पे कहीं नीता बैठी होगी और जो नीता है उसका जो नंबर है वो कौन सा हो गया यहाँ पे, ये नीता का पंद्रहवां नंबर हो गया। यदि वह चार स्थान दाएँ सरक जाती है, अब दाएँ सरकने का मतलब ये है कि भाई वो इस तरफ जा रही होगी ना, दाएँ तरफ यही तो है, ठीक है ना, दाएँ तरफ कौन सा हो गया। अब इसको देखो प्रॉब्लम क्या है ना, बहुतों ने इसको इस तरफ खिसका दिया होगा। इन्होंने कहा है कि सरकाना है दाएँ तरफ, तो दाएँ तरफ यही तो हो गया ये वाला साइड, तो 15 से 4 आगे चले जाओ, यानी 16, 17, 18, 19, यानी नाइनटीन्थ पोजीशन पे अब जो है नीता पहुँच चुकी है। जो पहले 15 पे थी वो अब नाइनटीन पोजीशन पे पहुँच चुकी है। तो दाएँ सिरे से अब आठवें क्रम पर वो हो जाती है। अब एक चीज ध्यान देना है आपको कि इन्होंने इसको खिसकाया, ठीक है, इन्होंने इसको मूव करवाया कौन सी डायरेक्शन में, राइटवर्ड डायरेक्शन में, दाहिनी तरफ इन्होंने इसको बिठा दिया है। तो अब बेसिकली बाएँ से इस साइड से इसका जो स्थान है वो हो गया अभी 19वां। और इसने कहा जब इसको खिसकाया ना, बोला जब आप इसको दाईं तरफ लेके गए तो फिर ये दाएँ सिरे से इसका आठवां नंबर हो जाता है, यानी अब इस, इस साइड से यहाँ से इसका कहीं कौन सा नंबर होगा, यहाँ पे इसका कहीं आठवां नंबर यहाँ पे आ रहा होगा। किसका आ रहा होगा यहाँ पे, ये नंबर आ रहा होगा आपके नीता का। बस अब इस टाइप के क्वेश्चन में हमेशा आपको ध्यान रखना है कि आपको किसी भी एक व्यक्ति का राइट और लेफ्ट पता होना चाहिए। अगर एक व्यक्ति का राइट और लेफ्ट आपको पता है तो आंसर सॉल्व हो गया। यहाँ पे आपको कुल बच्चे बताने थे, कुल बच्चों के लिए हमारे पास जो लगता है फॉर्मूला टोटल कभी भी पूछा जाए तो टोटल बराबर हो जाएगा आपके पास left plus right minus one. यानी हमें नीता का लेफ्ट पता है या नीता लेफ्ट से नाइनटीन्थ पोजीशन पे है तो यहाँ पे आप नाइनटीन लिख दो। फिर हमें पता है यार नीता राइट से आठवें नंबर पे है तो यहाँ पे आठवां नंबर लिख दो और यहाँ पे माइनस वन आप इससे ईजिली कर सकते हैं। और इस टाइप से आपके पास जब 19 और 8 आप ऐड करेंगे और इससे वन को माइनस करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा यहाँ पे 26, यहाँ पे इसके पास आपके पास यहाँ पे जो है आंसर बन जाता है। ठीक है, तो 26 यहाँ पे कितने होंगे, total number of people, total number of students यहाँ पे कितने होने वाले हैं, 26 हो जाएँगे। 98 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अब इसमें कुछ ज़्यादा बताने को है नहीं। कभी भी हमारे पास जब भी सन होता है तो सन के हमारे बैक साइड ही जो है छाया बनती है। अब एक क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि यार दोपहर के टाइम पे या आफ्टरनून के टाइम पे जो हमारे पास शैडो होगी, सन की जो छाया होगी वो कहाँ बनती है, तो उस टाइम पे आपके पास कोई भी शैडो नहीं बनेगी। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भाई जो सन आ रहा है वो तो ठीक है, लेकिन हमने क्या कर दिया, सन को उगते हुए देखा। एक व्यक्ति ने यात्रा करते हुए सूर्य को अपने दाईं तरफ, यानी वो व्यक्ति क्या है अपनी यात्रा के दाईं तरफ, यानी जो कोई व्यक्ति है उसने इस डायरेक्शन में सन को यहाँ पे उगते हुए देखा। ठीक है, अब इस व्यक्ति ने क्या किया है, ये दाएँ मुड़ा, दाएँ मुड़ने का मतलब ये है अब ये कहीं ऊपर की तरफ जा रहा होगा, अब इसने इस तरफ ये मुड़ गया है, तो इस तरफ मुड़ने का मतलब बेसिकली ये सन की डायरेक्शन में मुड़ रहा है ऐसे, तो इसकी छाया किस तरफ बनेगी, उसके पीछे की साइड फिर वो छाया बनेगी, यानी पीछे यहाँ पे जो है इसका आंसर हो जाता है। तो ये भी, इसमें भी कुछ ज़्यादा सोचना और ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था। चीज़ें अगर आपको पता है छाया कैसे बनती है तो तब भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे। 99 क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और क्वेश्चन में था तीन संख्याओं में से दूसरी संख्या पहली संख्या से दुगनी व तीसरी से तिगुनी है। अब इसमें आपको सिंपली क्या करना है, कुछ चीज़ों को जो है मान लेना है। क्या मानना है, कैसे मानना है। अगर आप ध्यान देंगे यार कि ये बोल रहा है कि जो मेरे पास दूसरी संख्या यानी ये मेरे पास जो दूसरी संख्या है वो क्या हो रही है, वो पहले से दोगुनी हो रही है। तो पहले से दोगुनी और तीसरे से तीन गुनी, अगर मैं यहाँ पे जो तीसरी संख्या है अगर मैं उसे मान लूं यहाँ पे टू एक्स और यहाँ पे जो पहली है अगर मैं उसे मान लूं तीन एक्स, तो इसका मतलब मेरे पास जो बीच वाला नंबर होगा वो हो जाएगा सिक्स एक्स, क्योंकि इसने कहा है कि मेरे पास जो दूसरा नंबर है वो क्या है, पहली संख्या का पहले से दो गुना। तो आप ध्यान दोगे या तीन में मल्टीप्लाई अगर आप टू करते हो तो क्या सिक्स नहीं आता है, बिल्कुल आता है। इसी टाइप से अगर आप तीसरे में ध्यान दोगे कि तीसरे का क्या है, ये तीन गुना है, यानी दो में आप तीन मल्टीप्लाई करते हो तो क्या छह नहीं आता है, बिल्कुल आता है। तो इसका मतलब आपके पास जो नंबर्स होंगे कुछ ये होने वाले हैं, क्योंकि जो बीच वाला नंबर है सिक्स एक्स, ये क्या बोला इसने, ये पहले का दो गुना है, बिल्कुल थ्री टू जा सिक्स होता है, और तीसरे का तीन गुना है तो थ्री टू जा सिक्स, तो ये बिल्कुल सही बन गया है। अब इसमें क्या करेंगे हम, अब इसमें हमें निकालना है कि कौन सी संख्या सबसे बड़ी होगी और औसत हमें चवालीस दे रखा है। हमारे पास ये तीन नंबर है, औसत निकालने के लिए हम इन तीनों को ऐड करते हैं। तो आप यहाँ पे ऐड करेंगे three x plus six x plus two x, और यहाँ पे नीचे हो जाएगा आपके पास, क्योंकि ये तीन नंबर है तो डिवाइड में तीन चला जाएगा, और यहाँ पे आपके पास जो बनेगा इनका औसत है 44, तो 44 हम इसका औसत ले सकते हैं। औसत ऐसे निकालते हैं, सम करते हैं सभी का और जितने नंबर है उसमें उसको डिवाइड करते हैं और जो औसत बनेगा वो कुछ ऐसे बनेगा। यहाँ पे आप सिंपली क्या करेंगे, three x plus six x plus two x, और यहाँ पे जो बनेगा ये बनेगा आपके पास थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड एक थर्टीन, वन थर्टी टू। यहाँ पे अगर आप इन्हें ऐड करेंगे तो ये आपके पास इलेवन एक्स आएगा, वन थर्टी टू आ जाएगा, और यहाँ पे एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, यानी एक्स की जो वैल्यू आ रही है आपके पास ट्वेल्व आ रही है। अब यहाँ पे आपको देखना था कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। अब देखिए यहाँ पे जो नंबर है ना सबसे बड़ा वो सिक्स एक्स है, यानी मुझे 12 को यहाँ पे प्लेस करना पड़ेगा और 6 मल्टीप्लाई 2 हमें करना पड़ेगा, और 12 सिक्स हो जाता है आपके पास 72, तो 72 is the right answer. अब ये मत कीजिएगा कि यार देखिए अगर आप यहाँ पे यहाँ पे सिक्स जो वैल्यू है एक्स की यहाँ पुट करोगे तो यहाँ पे 36 आएगा और यहाँ पे आपके पास 24 आएगा। हमें यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर देखना तो नंबर सबसे बड़ा किससे आ रहा है, ये सिक्स एक्स से ही ये नंबर सबसे बड़ा आ रहा है। तो इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना था। आज का हम लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक पार्टी में आठ व्यक्ति आते हैं, वो एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, तो कुल कितनी बार वो हाथ मिलाए गए।
अब कभी भी आपके पास ऐसे हाथ मिलाने वाले अगर क्वेश्चन आ जाए तो इसके लिए एक ही फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या होता है भैया, एन होता है, एन एन माइनस वन, इसमें डिवाइडेड में टू करना है। इसका मतलब ये हो गया कि भैया आपके पास यहाँ पे अगर आठ व्यक्ति हैं, टोटल नंबर ऑफ पीपल आठ हैं, तो यानी आठ हो जाएगा यहाँ पे, तो एट माइनस वन इस टाइप से, और आप टू करोगे, एट माइनस वन आपके पास कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, डिवाइड बाई टू अगर आप करोगे तो twenty eight is the right answer. तो यहाँ पे जो लोग होंगे वो कितनी बार हाथ मिलाएंगे, वो आपका कुल अट्ठाईस बार यहाँ पे हाथ मिलाएंगे। तो ये था इस आ, वीडियो का या जो भी आपका पेपर था इसका सॉल्यूशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिल रहा होगा, और अगर आपको इनके किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप फिर भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.